दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है अभी के इस वीडियो में। अभी के इस वीडियो में हम लोग बात करें class 9th english की, और इस वीडियो में हम लोग पहले सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, फिर बाद में इसके सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसके सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का आंसर देख लेते हैं और तब फिर जो है हम आप लोग को यहाँ पे इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का मुआयना कराएंगे। आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, इन्हीं क्वेश्चंस में से आप लोग को जवाब देना है। आप लोग यहाँ पे देखिए और यहाँ से आप लोग का आंसर स्टार्ट है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, पहला का आंसर आप लोग का हो गया, उसके बाद ये दूसरा नंबर का आंसर हो गया, फिर आप लोग का ये तीसरा नंबर का आंसर हो गया, ये चौथा नंबर का आंसर थोड़ा बड़ा है, आप लोग यहाँ पे वीडियो को रोक रोक कर करके इसको लिख सकते हैं। फिर पांचवा का आपका आंसर हो गया, फिर ये ग्यारहवां का आंसर हो गया, और फिर आप लोग का जो है ये ग्यारहवां का ही ये बड़ा सा क्वेश्चन है और इसका आंसर है। उसके बाद ये चौदहवां नंबर का क्वेश्चन हो गया। यानी कि आप लोग का जितना भी यहाँ पे क्वेश्चन था सारा का सारा हम लोगों ने करा दिया है। तो यहाँ पे आप लोगों ने पूरा का पूरा, अ, यहाँ पे आप लोगों ने इंग्लिश का देख लिया। अब हम लोग इसके सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे। दोस्तों वेलकम बैक। अगर आप हैं class 9th के स्टूडेंट तो आप सभी के लिए मैं इंग्लिश का यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लेकर के आ चुका हूँ और इसी में जो है मैं आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी बताने वाला। तो चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं वीडियो और सारा क्वेश्चंस को आंसर को हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। ये आप लोग का ओरिजिनल पेपर है, आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए, सारा कुछ को समझ करके जाइए। आप लोग का एग्जामिनेशन डेढ़ घंटे का है, जिसमें से आप लोग को पचास अंक का जो है यहाँ पे क्वेश्चन आंसर करना है और आप लोग को तीस ऑब्जेक्टिव दिए रहेंगे, जिसमें से आप लोग को मात्र पच्चीस का आंसर कर करके आना है। तो आइए पहला क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलेंगे। तो Moti Nishani was a, uh, was a dash by profession, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला हम लोग देखेंगे तो Bismillah Khan would sing dash in the, uh, Binoji temple, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि चैता। अगला हम लोग देखेंगे तीसरा नंबर सवाल, तो यहाँ पर आप लोग का आता है कि Echo and Narcissus is, uh, mythological, तो ये हो जाएगा आपका कहाँ का था, तो ये था आपका ग्रीक का, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तीन का सी होगा। चौथा the poem should has been translate by, तो इसका हो जाएगा आपका, आ, सही आंसर वो होगा आपका द पोएम साउंड हैज, तो इसका आप लोग का हो जाएगा, इसको आप लोग छोड़िए, इस पर कंफर्म कंफर्म मैं नहीं हूँ। तो अगला हम लोग पांचवा नंबर सवाल की ओर चलते हैं। तो यहाँ पर है the undead limb is horror movie of the, यहाँ पे आप लोग आगे चलिए तो यहाँ पे आप लोग को मिलेगा, इसका हो जाएगा, अच्छा चार का आपका ऑप्शन नंबर ए है। पांचवा का हम लोग देखेंगे, पांचवा का आप लोग का यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो नाइनटीन सिक्सटी हो जाएगा। अगला है there is no harm in following religion, religion was said by, तो छठा का जो आपका सही आंसर हो जाएगा आपका option number A Ismat Chughtai. अगला हम लोग सातवां नंबर देखेंगे तो यहाँ पर आप लोग का आएगा सातवां नंबर, आ, यहाँ पर है आप लोग का Who has written too many peoples too few trees, तो इसका हो जाएगा सही आंसर आ, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू मेनी, तो इसका होना चाहिए आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मोती निशानी, सात का सी। अगला हम लोग देखेंगे आठवां नंबर सवाल की ओर चलेंगे तो आठवां नंबर सवाल आप लोग को यहाँ पे मिलेगा कि how many American die each year from are respiratory disease, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए सिक्सटी थाउजेंड। अगला यहाँ पर है हु वाज इको, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि निम्फ। अगला है हु डिटेन्ड हेरा, तो इसका हो जाएगा आपका हेरा को जो है आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जियूस ने यहाँ पे देखा। अगला यहाँ पर है ग्यारहवां नंबर सवाल, ग्यारहवां नंबर सवाल हम लोग आगे देखेंगे तो यहाँ पर है आप लोग का ग्यारहवां नंबर सवाल कि when was the highest civilian awarded to the Bismillah Khan, तो इसका मैं आप लोग को आगे आंसर बताऊंगा, अभी मैं कंफर्म नहीं हूँ। अगला यहाँ पर what was the generic name for the reeded nose seekers, तो इसका हो जाएगा आपका फ्लूट। अगला हम लोग देखेंगे तेरहवां नंबर सवाल, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका सॉरी बारह का आपका हो जाएगा पुंगी, और उसके बाद इसका आप लोग आगे हम लोग चलेंगे तेरहवां नंबर में, तो इसका हो जाएगा who is the director of film Goonj Uthi Shehnai, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि विजय भट्ट। अगला हम लोग चौदहवां नंबर सवाल देखेंगे तो who was the first Indian the the nation on August 1597, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खान। अगला हम लोग देखेंगे पंद्रहवां नंबर सवाल, तो वो है आप लोग का यहाँ पर है कि हु वाज बिस्मिल्लाह फादर, तो इसका हो जाएगा पैगंबर बख्श। एक मिनट, इस पे जो है कंफ्यूजन है, मैं इसको क्लियर कर करके बताता हूँ आपको। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग इसको छोड़ दीजिए, अगले हम लोग और भी क्वेश्चंस उसमें हम लोग मैनेज करेंगे। तो अगला यहाँ पर है हु, अगला यहाँ पर आ गया कि who has written the Daffodils, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि विलियम वर्ड्सवर्थ। अगला हम लोग देखेंगे सत्रहवां नंबर सवाल, तो what happens to a tree in the wood, तो इसका हो जाएगा uh, इसका जो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी कर लीजिए। अगला है which state does the author of sound belongs to, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट अगला हम लोग देखेंगे तो अगला सवाल आता है हम लोग का who was written self introduction, तो सेल्फ इंट्रोडक्शन लिखा गया था आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे की तरफ हम लोग चलेंगे तो यहाँ पर बीसवां नंबर सवाल की ओर हम लोग आते हैं कि what does the eyes are not here deal with, तो इसका हो जाएगा आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला he has been absent since, यानी कि आपका जो है अगला जो है यहाँ पे इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर है he is married यहाँ पे आप लोग को भर लेना है विथ, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला हम लोग देखेंगे तो अगला यहाँ पर है कि the number of boys are, यहाँ पे आर बढ़ जाएगा, आर इंक्रीजेस। अगला यहाँ पर है twenty three, a lot of foods dash lying there, तो इसका जो आपका जो होगा आ, वो आप लोग का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला पच्चीसवां नंबर हम लोग देखेंगे तो चूज द, तो ऑडिटोरियम यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। आ, अगला हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर है कि चूज द करेक्ट स्पेलिंग, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि एम्ब्रेस्ड। अगला सत्ताईसवां नंबर हम लोग सवाल देखेंगे तो the teacher beat the children change into passive, तो इसका हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा आपका option number A, the children has been beaten by the teacher. अगला हम लोग देखेंगे अट्ठाईसवां नंबर सवाल, तो वो है आप लोग का the minister the minister is delivering the speech, तो इसका पैसिव वॉइस हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि the speech is delivered by the minister minister. उनतीसवां नंबर सवाल हम लोग देखेंगे तो my friend said to me water boils at hundred degree Celsius, तो इसका हो जाएगा आ, इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा माय फ्रेंड, उसके बाद हो जाएगा asked me that water boils at hundred degree Celsius. अगला हम लोग देखेंगे तो अगला यहाँ पर सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तीसवा नंबर सवाल कि he does not sing well the teacher said to the principal, तो इसका हो जाएगा द टीचर, इसका हो जाएगा the teacher told the principal that he did not sing well, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो इस तरह से यह subjective question sorry objective questions यहीं पे ख़त्म हुआ। आप लोगों के लिए मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस बस लेकर के आ ही रहा हूँ, तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी वीडियो को, इस वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इसकी जानकारी मिल सके। आज वीडियो लाने में थोड़ा देर हो गया है तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। तो आने वाले समय में आप सभी आने वाले जो एग्जामिनेशन है उसमें आप सभी को हंड्रेड परसेंट इसी तरह से ओरिजिनल पेपर मिलेगा। आप लोग इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए। टेलीग्राम से जुड़िए, वहाँ पे आप लोग को आ, सारा ओरिजिनल पेपर मैं वहाँ प्रोवाइड करा दूंगा और सारा का सारा क्वेश्चन आंसर आप लोग का वहाँ पे मैच करेगा। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद। Thanks for watching.